दोस्तों अगर आपकी भी एज 18 प्लस हो चुकी है या फिर 18 साल होने में 2-3 महीने बचे होए हैं तो और आप चाते हैं अपना वोटर आईडी कार्ड ओनलाइन अपलाई करना तो कैसे आप फ्रेस वोटर आईडी कार्ड के लिए ओनलाइन अपलाई कर सकते हैं उसके अपना फ्रेस वोटर आईडी कार्ड के लिए ओनलाइन अपलाई कर सकते हैं साथ ही अगर आप अधर स्टेट से हैं तो प्रोसी सेम रहने वाला है तो कैसे आपको उनलाइन अपलाई करना है इसके लिए आपको अपने ब्राउजर को उपन कर लेना है तो सर्च करना है काफी सारी ओप्सन देखने को मिलेगा सर्वीस को मिलेगा काफी सारी ओप्सन देखने को आपके मिल जाएंगे वेबसाइट पी तो देखें न्यू और फ्रेस वोटर आईडी कार्ड को अपलाई करने के लिए आपको सबस्पर ले करना होता है इस वेबसाइट पर साइन अ तो यहां पे हम sign up के option पे click करेंगे अगर आपकी family में आपके बच्चों का या फिर जो भी इतनल प्रस हुए है उसका आप यहां पे वोटर आईडी काड अप्लाई करना चाहते हैं अगर आप पहले इस website पे login किया हुआ है तो आप इस website पे login करने के बाद अपने family में किसी कभ लिवारे otp यहां पर को receive होंगे इसके बाद email address फिल कर लेना है जो कि optional है इसके बाद राएटशर फिल करना है और continue कर डाई एँ क्लिक करने के बाद हम next step पर जायए जहां पर आपको अपना first name और last name फिल करना है इसके बाद आपको एक password यहां पे आपको फिल कर लेना है और फिर confirm कर लेना है password इसके बाद request ओटीवी कि अब्सक्राइब करना है किलिक कर देगी आपके mobile नंबर पर और अगर आपने email address फिल किया है तो आपके email address पर भी ओटीपी send के जाता है तो mobile के लुआ में लुटन करने के बाद अब हमें का फ्लिक करना है तो हमारा लोग-इं करना क्लिक करते देखे हम login page पर जाएंगे जहां पर आपको अब यहां पर login करना है तो सबसे पहले आपको अपना mobile नमबर या फिर email address आपका फिल कर लेना है या फिर EP की नमबर आपके फिल कर सकते हैं इसके बाद आपको अपना password फिल करना है इसके बाद right capture फिल करना है और फिर request O OTP करना है क्लिक करते देखे आपके mobile नमबर पर अगेन OTP सेंड के जाएगा जो कि आपको OTP कर लेना है फिल करते ही देखिए आपको OTP करने के बाद आप हमें verify and login क्लिक करना है क्लिक करते देखे हम website में login हो जाएंगे अब आप यहां से new water ID card के लिए apply कर सकते हैं या फिर आ हमें form number 6 फिल करना होता है तो हमें यहां पर form number 6 क्लिक कर लेना है क्लिक करते देखिए हम आज आएंगे अपने application form पे जहां पे हमें new water ID card के लिए कुछ यहां पर section complete करना हो इसमें L section आपको यहां पर देखने को मिलेंगे left side में तो यहां पर one by one आपको अपना यहां पर section को करना है तो सबसे पहले हमें अपने language स्टेट कर लेते हैं इस language में आप form फिल करना चाहते हैं language स्टेट के लिए आपको अपना new water ID card के लिए अपलाई करना है तो यहां पर आपको जो भी श्टेट हापका वोचलेकर लिए अगर आप दिल्ली के लिए अपना डिस्टिक करना है तो देखिया अर्वट दोस्तों बात करते हैं यहां Amepa जो आपको डिस्टिक है अगर अगर अधर स्टेट से आप अपरलाई लेकिन अगर आप दिल्ली के लिख एपलाई कर रहे कर लेना है अगर तो वह आपकी यहां पर पर सलेक्ट करना है तो यहां पर देखेंने तो उसको मैं वन बई वन डिस्टिक करने के बाद चेक रहा हूं कि किस डिस्टिक के अंदर जो हमारी एसेमबली कॉंसिटेंसी तिमारची है तो मुझे तिमारची एक सिर्फ्र जो ने सब्मारं कर लें आंडर वो o सब्सक्राइबर ल्हकूरी एक यहां बाद गलो स्लेक्स मारतां नीस आपको शॉक्यार के lapry वनमा कर मोदेश मधार ऊफ कर सकते हैं तो回다 सूर्च करेंगे तो हम section B पे आजाएंगे section B पे आने के बार हमें यहां पे फिल करनी है personal detail तो सबसे पहले जिसके नेम से आपको वो ट्राइडी काड़ बनाना है उसका first name या फिर middle name जो भी है वह आपको फिल कर लेना है इसके बाद सरनेम फिल कर लेना है साथ में उसका नेम है वह हिं आपको 2mb रखना है format हमारा jpg jpg रहेगा चूज फाइल को फिल करके आपको अपना जो फाइल है जो की फोटो है वह आपके अप्लोड कर लेना है तो यहां पर देखे मैंने फोटो अप्लोड कर लिया है और देखे successfully जो applicant है उसका face है पर detect हो गया है इसके बाद section B हमारा है complete ह चुका है इसके बाद देखे हम एक लिक करना है क्लिक करते हम C section पर जाएंगे जिसमें हमें अपना नेम और सरनेम के लिए किसी भी डिटेल देनी होती है तो यहां पर आपको रिलेशन में father को option मिल जाएगा mother को मिल जाएगा और एक option देखने को मिलेगा तो आपको यहां प आपको हिंदे में फिर हो जाएगा अगर आप changes करना चाहते हैं तो हिंदे में changes कर सकते हैं इसके बाद हमें next option क्लिक करना है क्लिक करते ही हम D section पर जाएंगे जो कि रहेगा मारा contact detail तो यहां पर देखे आपको option मिलता है mobile number का अगर applicant का self mobile number है तो आप यहां पर टिक कर सकते है लेसा जो यहां जो में आपको किसी है mobile number है उस उसन को अपिंट कर सकते हैं तो यहां पर मैं self option क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद देखिए आपको अपना मुबाइल नंबर यहां फिल कर लेना है इसके बाद सेंड ओटिप को सुन क्लिक करना है क्लिक करते ही आपके मुबाइल नंबर पर एक ओटिप सेंड के जाएगा जिसको आपको ओटिप को सुन में फिल कर लेना है और फिर वेरिफ mobile number verify होने के बाद और email फिल करने के बाद अब हमें यह पर next लिक करना है click करते ही देखें हमारा जो section आ जाएगा वो आ जाएगा E section जिसमें हमें अपनी अधार की detail फिल करनी होती है तो यहां पे हमें अधार नंबर को उसने क्लिक करना है और फिर अधार की 12 डिजिट आपको यहां पर अपनी फिल कर लेनी है जो कि एपलिकेंट की आपको यहां पर अधार नंबर की 12 डिजिट आपको इसके बाद नेक्स क्लिक करना है क्लिक करते देखे हम F option पर जाएंगे जो की gender का option रहेगा तो यहां पर आपको applicant का gender select कर लेना है male, female या फिर transgender है तो यहां पर मैं अपना gender select कर लेता हूं applicant का इसके बाद next लुट क्लिक करता हूं जिसके लिए यहां पर option मिलता है document for proof of date of birth इस option पर मैं क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद देखे हमें यहां पर select करना है document document बर आप कहके देशकते हैं date of birth के लिए birth certificate देशकते हैं अधार कार्ड देशकते हैं pancard upload कर सकते हैं driving lessons upload कर सकते हैं करने के बाद अब हमें अपने अधार कार्ट करना है इसमें आपको फोर्मेट रहेगा प्रेश नमबर या बिल्डिंग नमबर आपार्टमन नमबर जो भी हो फिल कर लेना है रिफ इलेगी जो भी इस टेट कर लेगा इसट के अपके तयक्र्म आपके सव्लेक्ट रहेगा आप देखिए जो आपने एड्रस फिल किया है उस एड्रस प्रूफ के लिए आपको विए पक्रेंट कर देंगे कर लिए वार्ट एकर अप्लोड कर सकते हैं आधार खाल भी ऑपनी प्लोड कर लिए करने के बाद हम नेक्स क्लिक करना है नेक्स क्लिक करने के बद हम नेक्स सेक्शन में जाएंगे जहां पर हमें क्याटेग्री ऑफ मिलेगी डिसेबिल्टी की यानि अगर एप्लिकेंट आपका विकलांग है तो कौन सा डिसेबिल्टी परसन है वह आपके सेलेट कर लेना है एठरस पे उसक ही डडिटेल आप यहां पर फिल करनी होती है तो यहां पर यहां पर देखी है आपको नेम को डटेल दे देनों को उसके ऑदर फादर की डटेल सकलट में लिए है जो प्लके अंपम करना है यहीं जो प्लक देना है उस coal पunde K comp isn't भी ओड्र झाइवे चाहिए हाई उसे इड्रेस का बीटेल है वह आपको यह पर करना एक चाहिए नेक्स को क्लिक करने के बद हमारा में जायेंगे सक्षन में nie 중 सबयाक तो सबसे पहले आपने ज़से से बिनानज करते हैं एक विल्बत कंट पर फल सेलेक्त करनी है जिस्टिक विल करने के बाद आपको अपने यहां पी जो addres अपका residence address है जो आपने फिल किया है उस पर आप कम से रह रहे हैं यहां पर वो date आपने पर mention कर देनी है अगर और यहां पे बैद बाइस आप रह रहे हैं तो आपको आपना करना है क्लिक करते नेक्स टैप पर जाएंगे जो कि हमारा कैप्चा का तो आमें यह पर राइट कैप्चा फिल कर लेना है और फिर हमें क्लिक करना है प्लिए अंच्छेंड के है तो यहां पे आपको इंटे है जिसको आपको नोट कर लेना है इसी reference से आप अपनी एपलिशन को कर सकते हैं तो यहां पर साथ में बिलता है दाउनलोड एकनोलिजमेंट तो इस अपनिक करके तो यहां पे हमारा process complete हो चुका है, अब हमें अपने reference number से अपने application ID को हमें ट्रैक करना है, इसके लिए देखे हमें क्लिक करता है, क्लिक करते हैं, क्लिक करते हम डैस बोड पर जाएंगे, आप देखे हमें यहां पर जाना होता है, track application status पे, इस option पे हमें click कर लेना है, click करने के आपको अपना यहां पे reference number फिल करना है, state select करना है, और submit करना है, तो देखें दोस्तों, आप जो अपने status है, वो track कैसे कर सकते हैं, वो login होने के बाद यहां पर application status ट्रैक कर सकते हैं, तो यहां पर देखें, जो हमारा application status है, reference number है, state है, assembly है, हमारी first name है, last name है, form type है, वो submission date है, साथ में submitted हो चुका है, हमारा application status, यहां पर application क्लिक करते हैं, तो देखें, अभी detail हमारी submit हो कर रही है, अब देखें, यहां पर आपको wait करना है, जो कि, अब जो आपके application submit होई है, वो आपका बेलो के पास जाएगा, फिर वो field verify होगा, उसके बाद आपका complete हो जाएगा, submit, त लगता है, तो देखें, maximum जो time लगता है, 14 days लगता है, लेकिन आपका voter ID card, 8 से लेकर, 10 दिन के अंदर बनके ready हो जाता है, तो यहां पर आपको दुबारे से, 8 वे दिन या फिर 9 वे दिन आपको check कर लेना है, अगर आपका voter ID card बनके ready होगा है, तो उसका आपको information कुछ इस त होई थी, और हमारा यहां पर epic number generate हो चुका था, तो यहां पर देखें, जो time लगा है हमारा यहां पर, सिर्फ 8 दिन के अंदर ही हमारा voter ID card बनके ready हो चुका है, और मेरे applicant का यहां पर epic number भी generate हो चुका है, जिसको आपको note down कर लेना है, अब आपको अपना voter ID card download कैसे करना है, त epic number से और reference number से, तो देखें दोस्तो, epic number भी हमारा generate हो चुका है, उससे भी अपना voter ID card download कर सकते है, अदरवाइज आपको epic number अभी generate नहीं हुआ है, reference number आपके पास available है, तो आप reference number को आप यहां पर fill कीजिएगा, select करेंगे state और search question पे click कीजिएगा, तो यहां पर अपना epic number से भ जाएगी, और फिर हमें यहां पर scroll करना है, और फिर send OTP के option पे हमें यहां पर click करना है, click करते ही, जो आपका register mobile number है, उस पे एक OTP send कर जाएगा, जिसको आपको enter करना है, OTP के option में, हमें OTP fill कर लेना है, और verify कर लेना है, अपनी detail, detail verify करते ही, देखें, हमारे सामने download EPIC का option मि click करके, हम अपने voter ID card को download कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपका electronic EPIC, जो voter ID card है, वो सो कर जाएगा, जिसको आपको cut करके, इसका लेमिनसन करा लेना है, बात करते हैं, जो आपका voter ID card का plastic card है, वो आपके घर पे within one month के अंदर आपको receive हो जाएगा,